नमस्कार, मैं हूँ कुमार गजेंद्र, JANPATH ऑन द स्पॉट में आपका स्वागत है। केजरीवाल सरकार को केंद्र सरकार ने एक हफ्ते की भी खुशी नहीं दी, या यूँ कहें कि केंद्र सरकार को केजरीवाल की एक हफ्ते की भी खुशी बर्दाश्त नहीं हुई। केजरीवाल साहब अभी खुश हो ही रहे थे, कई अफसरों को बर्फ में लगाने की तैयारी की जा रही थी, इससे पहले ही केंद्र सरकार ने केजरीवाल को झटका दे दिया। झटका भी बहुत बड़ा। इस झटके से केजरीवाल अब शायद ही उबर पाए। केंद्र सरकार ने ट्रांसफर पोस्टिंग के मामले पर सुप्रीम कोर्ट के आदेश को किनारे करते हुए एक अध्यादेश सामने ला दिया। गृह मंत्रालय ने अपने अध्यादेश में बताया है कि ट्रांसफर पोस्टिंग के मामले में केजरीवाल सर्वे सर्वा नहीं हो सकते। इसका एक कारण ये भी है कि कानून में बहुत साफ लिखा है, क्योंकि ये यूनियन टेरिटरी है, ये स्टेट फुल स्टेट नहीं है और ये देश की राजधानी है, इसलिए इसमें बहुत सीधा-सीधा लिखा है कि जो यहाँ पर जो एलजी है, जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है, हम आपको बता दें यहाँ पर गवर्नर नहीं होते हैं, यहाँ पर यूनियन टेरिटरी में लेफ्टिनेंट गवर्नर लगाए जाते हैं और लेफ्टिनेंट गवर्नर जो हैं वो सीधे-सीधे प्रशासक के रूप में कार्य करेंगे। यानी कि जो केंद्र सरकार जो तय करेगी उसके हिसाब से दिल्ली के अंदर, राजधानी दिल्ली में जो प्रशासन, जो प्रशासनिक चीजें हैं वो पूरी तरीके से आ, दिल्ली सरकार के पास ना होकर एलजी के पास है और एलजी प्रशासक के रूप में कार्य करते हैं। जो यहाँ की जो गवर्नमेंट है, दिल्ली की जो चुनी हुई सरकार होती है, वो अपने मसौदे एलजी को भेजती है, एलजी उन पर मोहर लगाते हैं, पास करते हैं या फिर उनको वापस करेक्शन के लिए वापस कर देते हैं। ऐसा हमेशा से होता आया है। लेकिन जब से केजरीवाल साहब ने कमाल संभाली तब से बहुत हद हो गई। हर बात में लड़े केजरीवाल साहब, हर चीज का हक मांगा, हर बात में उनके लोगों ने कहा कि इतने परसेंट हम जीत के आए, फुल बहुमत से आए, इसलिए ऐसा होगा वैसा होगा, लेकिन ये पूरी तरीके से गलत था। लेकिन अब क्योंकि सुप्रीम, माननीय सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में चंद्रचूड़ साहब की बेंच ने फुल बहुमत से केजरीवाल के पक्ष में ये बहु फैसला दिया कि प्रशासनिक जो, जो ट्रांसफर पोस्टिंग का मामला है पूरी तरीके से केजरीवाल साहब के पास होगा। लेकिन केजरीवाल साहब ये भूल गए कि अभी ज्ञान सेंटर के पाले में ही थी। बेंच ने जैसे ही फैसला दिया तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास दो बातें थी, या तो हार के वो चुप बैठ जाते, और अगर चुप नहीं बैठना था तो उनके पास फिर भी दो रास्ते बचते थे। एक तो ये कि वो अध्यादेश ले आए और दूसरा ये कि वो इसके इसके फेवर में कानून बना दें। तो अध्यादेश का उन्होंने दूसरा ये कि वो सॉरी, एक तो ये अध्यादेश ले आए, दूसरा ये सुप्रीम कोर्ट में उस चंद्रचूड़ की बेंच को चैलेंज करे, एक बार फिर से चले जाए वहाँ पर। लेकिन केंद्र सरकार ने बजाय पहले चंद्रचूड़ साहब के सुप्रीम कोर्ट की बेंच के पास जाने के, चैलेंज करने के, उन्होंने सीधे सीधे अध्यादेश ले आए और अध्यादेश में ये कहा गया कि केजरीवाल साहब और दिल्ली के जो भी चीफ चीफ सेक्रेटरी होंगे उस टाइम के, वो इस कमेटी के एक कमेटी बना दी जाए और कमेटी तय करेगी कि ट्रांसफ़र पोस्टिंग किस तरीके से की जाए। ज़्यादातर बड़े जो बड़े विभाग होते हैं उनमें भी एक कमेटी होती है जो ट्रांसफ़र पोस्टिंग का काम करती है। अगर दिल्ली को गवर्नमेंट में अगर कमेटी बना दी गई और उसके इशारे पर ही उसके उनके साथ मिलके वो कमेटी काम करेगी ट्रांसफ़र पोस्टिंग का, तो ऐसे में जो अधिकारी हैं उनमें भी असंतोष नहीं फैलेगा और सरकार भी आराम से अपने काम करा पाएगी। लेकिन केजरीवाल साहब को, क्योंकि वो तो बवाल काटते हैं, तो उनको ये भी मंजूर नहीं है। उन्होंने बजाय इसको मंजूर करने के, मानने के, फिर हल्ला मचाना शुरू कर दिए, तरह तरह के बयान देने शुरू कर दिए, लोगों को भड़काना शुरू कर दिया, जनता के सामने वो विक्टिम के रूप में फिर से सामने आए और वो इस चक्कर में लग गए कि वो किसी तरीके से अपने आप को जनता में विक्टिमाइज करें, जबकि ये इतना बड़ा मामला नहीं है। केजरीवाल साहब, अगर ट्रांसफ़र पोस्टिंग कोई भी अफसर आएगा, काम तो कानूनी तरीके से ही करेगा। आपको क्या प्रॉब्लम होने वाली है? आपने इतने सारे मोहल्ला क्लिनिक खोले ही हैं ऑलरेडी, आपने इतने सारे इतने सारे स्कूलों में काम कराने का ड्रामा किया ही है। आपने स्कूल खोलने का वादा किया था कि 500 नए स्कूल खोलेंगे, एक स्कूल नहीं खोला, इतना ड्रामा किया, उनमें टाइलें लगवा दी, स्कूलों को रेनोवेट कराने का आप कहते हैं, और फिर आप जो है इसमें बार बार सेंट्रल गवर्नमेंट और दिल्ली की जनता को गुमराह करते हैं, लोगों को गुमराह करते हैं और ये बताने की कोशिश करते हैं कि किसी भी तरीके से सेंट्रल गवर्नमेंट आपको काम नहीं करने दे रही है। काम तो आप नहीं करना चाहते केजरीवाल साहब, अफसरों से काम कराना होता है, चुनी हुई सरकार अफसरों से ही काम कराएगी ना। जब आप अफसरों को इतना दबाव में ले लेंगे, उसके पीछे क्या कारण हो सकते हैं? आपके कारण ये है कि आप अफसरों से अपने हिसाब से काम कराना चाहते हैं, जबकि अफसर आपके हिसाब से काम नहीं करेगा। अफसर का एक तरीका है, एक कानूनी स्ट्रक्चर है, एक ब्लू बुक है जिसके हिसाब से उसको काम करना होता है। अधिकारी उसी हिसाब से काम करेंगे, लेकिन आप अपने तरीके से काम कराना चाहते हैं। वी चंद्रशेखर की ऑफिस में आपको रातों रात घुस के फाइलें गायब कराने की क्या जरूरत पड़ गई थी? क्यों आपने गायब कराई? कौन सी फाइलें गायब हुई? आप जवाब देंगे, लेकिन आपके पास जवाब नहीं है। अब बात यह है कि सेंट्रल गवर्नमेंट एक तो अध्यादेश ले आई है, गृह मंत्रालय ने इससे संबंधित पूरा मसौदा और पत्र आपको भेज दिया है, और दूसरा सेंट्रल गवर्नमेंट ने चैलेंज भी कर दिया सुप्रीम कोर्ट में। अब ये मामला सुप्रीम कोर्ट में भी जाएगा और मामला अब बेंच एक बार फिर से इस पूरे मामले को दूसरी भी एक बेंच सुनेगी और अब इस मामले का अध्यादेश लाके उसको कानूनी जामा पहनाया जाएगा लोकसभा और राज्यसभा के अंदर। और ये आप अभी से ही, क्योंकि देश का कोई और मुख्यमंत्री ये सब लफड़े नहीं करता है, केवल आप ये शोर मचाने लगते हैं बार बार कि देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट काम, आप काम कीजिए केजरीवाल साहब। लेकिन इस सब हंगामे के बीच में आपका शीश महल कहीं दफन हो गया है। केजरीवाल साहब, आप यही चाहते थे कि शीश महल के मुद्दे को जनता भूल जाए, लेकिन 171 करोड़ का घोटाला शीश महल के नाम पर जो किया गया, इतना सारा आपने काम किया है आम आदमी के नाम पे, इतनी इतनी सारे पेड़ काटे, एक कई 171 करोड़ के इतने फ्लैट तोड़ दिए, कई बंगले खाली करा दिए और अपना एक शीश महल खड़ा किया। तो शीश महल के बारे में तो आपको इसके बावजूद जवाब देना पड़ेगा। अगले हफ्ते जैसे ही इसकी रिपोर्ट आएगी, आप इसमें फंसते नजर आ रहे हैं। आपकी बॉडी लैंग्वेज बहुत ज़्यादा डाउन हो चुकी है, आपके चेहरे पे साफ पता चल रहा है कि आप कितने बुरी तरीके से दलदल में फंस गए हैं, अपने ही बिछाए जाल में आप फंसते जा रहे हैं। और आपको ये भी बता दें, आ, हम अपने आ, सुनने वालों को ये भी बता देते हैं कि मनीष सिसोदिया ने भी केजरीवाल का अपने बयानों में नाम लिया है कि जो शराब घोटाला हुआ उसमें केजरीवाल सीधे-सीधे शामिल थे। अब ये मामला आने वाले समय में और ज़्यादा उलझेगा और केजरीवाल साहब इसमें फंसते हुए दिखाई दे रहे हैं और फंस के रहेंगे, क्योंकि उन्होंने ये कुकृत्य किया है, जनता को धोखा दिया है, दिल्ली की जनता को बहुत बड़ा धोखा दिया गया है। इसका अंजाम केजरीवाल साहब आपको भुगतना पड़ेगा आने वाले समय में कानूनी तरीके से। जय हिंद, जय भारत।